नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम देवराज वासने है और आप सभी का स्वागत है the daily price action show with Chartmojo में। तो दोस्तों, आज के दिन हमने Nifty के अंदर अगेन एक वीक सेशन देखा और एक राइजिंग सपोर्ट लाइन हमें दिखाई देती है Nifty के चार्ट पे, आप देख सकते हो यहाँ पे। ये लेवल का निकलना काफ़ी इंपॉर्टेंट है कल के आने वाले सेशन के लिए। 900 के लेवल टूटने के बाद हमें 850 तक के एक लेवल दिखाई दिए, 850 840 तक के, और ये जो सपोर्ट आ रहा है राइजिंग सपोर्ट लाइन का, ये आ रहा है 15800 पे। तो दोस्तों 15800 का जब ये राइजिंग सपोर्ट लाइन का सपोर्ट टूटेगा तो हमें एक फॉल दिखाई दे सकती है 15700 और 15600 के लेवल के हिसाब से। और दोस्तों ऊपर का जो लेवल निकल के आ रहा है काफी अब एक इंपॉर्टेंट लेवल हो गया है 16200। पिछले दो दिनों में हम इस लेवल के ऊपर जा नहीं पाए हैं और 16200 के ऊपर जाते ही हमें एक फॉलिंग चैनल का जो हम इधर देख सकते हैं उसके ब्रेकआउट का कंफर्मेशन मिलेगा। तो दोस्तों 16200 का लेवल हम इंपॉर्टेंट मार्क रखेंगे। इसके ऊपर जाते ही हम इसके अंदर मार्केट के अंदर जो भी Stocks या इंडाइसिस के अंदर हम पोजिशनल भी लॉन्ग जा सकते हैं, लेकिन 16200 अब निकलना बहुत ही इंपॉर्टेंट है ऑन क्लोजिंग बेसिस, इसको हम वॉच में रखेंगे। लेकिन अगर 15800 कल के सेशन में ब्रेक होता है तो डेफिनेटली 15700 और 600 के लेवल के हिसाब से एक शॉर्ट साइड की पोजीशन बना सकते हैं। अब दोस्तों Bank Nifty पे एक बार व्यू लेते हैं और Bank Nifty का अगर मैं चार्ट देखता हूं तो हमें ये भी एक फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन के नीचे आता हुआ दिखाई दिया। आज के सेशन में गैप फिलिंग के प्रोसेस की तरफ जा रहा था, बट हमें ये 34500 के एरिया में सपोर्ट देता हुआ दिखाई दिया। अब दोस्तों जो गैप का एरिया आ रहा है 34400 के लेवल पे, 400 टू 350 के लेवल पे, अब कल के सेशन के लिए अगर ये गैप पे ही खुलता है then we must wait, और जैसे ही 350 के नीचे जाए तो एक शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी बनेगी विद स्मॉल एसएल। ओके, अब अगर हमें ऊपर की साइड की पोजीशन लेनी है तो we should wait for 35,500 level, जहाँ पे हमें कंफर्मेशन मिलेगा। उससे ऊपर हमें अगर अपॉर्चुनिटी मिले लेट से कल के सेशन में even in intraday, then we should avoid, because अब जो रेजिस्टेंस बन के आ रहे हैं काफी सारे आ रहे हैं ऑन स्मॉलर टाइम फ्रेम, तो 35,500 का जो लेवल है हमें इसी लेवल का वेट करना होगा, उसके बाद हमें एक अपमूव दिखाई दे सकती है। अब दोस्तों अगर कल के सेशन में 350 के नीचे जाता हुआ हमें दिखाई दिया Bank Nifty, तो उसके अंदर जो लॉजिकल टारगेट आएंगे वो आएंगे आपको 33,900 के लेवल के और उसके बाद 33,500 के। ओके, ये दो लेवल के हिसाब से हम प्ले कर सकते हैं। 33,900 से लेके जो 34 का रेंज है, 34 के एक साइकोलॉजिकल लेवल की भी तरह एक्ट करेगा, तो we will count it as 34 to 33,900। Okay, अब दोस्तों एक बार मैं डाउ के चार्ट पे अपडेट लेता हूं और अगर डाउ का चार्ट अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे हमें एक नेगेटिव सेंटीमेंट अब दिखाई दे रहे हैं, बिकॉज 30,500 का लेवल हमें ब्रीच होते हुए दिखाई दे रहा है। Still 29,500 is our last support now. अब 29,500 अगर टूट जाए आज के दिन या मंडे के सेशन में, then we can see some panic on the overall world markets. तो इस वजह से हमें यहाँ पे थोड़ा सा कॉशियस हो जाना चाहिए। फिलहाल के लिए हमें पिछले कई दिनों से एक न्यूट्रल सा ही व्यू दिखाई दे रहा था, बट आज के सेशन में बिकॉज ये जो कंसोलिडेशन का लो टूटा है इससे थोड़ा हम कॉशियस हो जाएंगे और 29,500 का अगर लेवल ब्रीच हो जाए तो डेफिनेटली एक बेरिश साइड की पोजीशन बनाई जा सकती है। अब दोस्तों एक जो थोड़ा पॉजिटिव है नेगेटिव अब मिक्स्ड बैग की तरह इसको हम लेंगे वो है ब्रेंट का चार्ट। अभी अब दोस्तों जो ब्रेंट का जो प्राइस है राइट नाउ 97.5 के अराउंड है और हमें जो क्रिटिकल जो सपोर्ट दिखाई देते हैं वो आते हैं 97 पे। अब दोस्तों 97 का लेवल के नीचे अगर आज के दिन क्लोजिंग मिलेगी it will be good, but इससे इन्फ्लेशन डेफिनेटली कम होंगे। If you are watching the news, यही हेडलाइन बन रहा है काफ़ी टाइम से। तो दोस्तों 97 के नीचे जाने से हमें ओवरऑल फायदा मिलेगा, सारे कमोडिटीज के भाव कम होंगे, but this fall is now you know cited because of the recession which might hit. तो दोस्तों still we will take it 97 के नीचे crude as an positive, because हम देख सकते हैं एक बार क्रूड 97 के नीचे ट्रेड होना स्टार्ट करे, क्लोज आज दे दे, तो हमें बाकी सारे कमोडिटी साइड ऑलरेडी काफ़ी प्राइसेस टूटते हुए दिखाई दिया और फर्दर और फॉल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो दोस्तों अब मोटा मोटी अगर हम देखें तो कल के लिए 800 का लेवल का इंपॉर्टेंस काफ़ी बढ़ गया है Nifty में, और बिकॉज ब्रेंट थोड़ा हमें पॉजिटिव संकेत दे सकता है, इसीलिए एक लॉन्ग एक शॉर्ट के साइड आज भी उसी हिसाब से चार्ट आइडियाज रखे हैं। तो दोस्तों जो पहला चार्ट आइडिया हमारे पास निकल के आ रहा है वो है मैकडॉवल्स का, यूनाइटेड स्पिरिट्स का। इसके अंदर अगर हम देखें 832 का लेवल, ओके 832 का लेवल हमें एक हॉरिजॉन्टल ब्रेकआउट मिलेगा यहाँ पे। 832 के जो आज का जो हाई है उसके ऊपर जाने के बाद हमें एक चैनल का जो सिमेट्री दिखाई देता है मैकडॉवल्स पे, लगभग हमें चैनल के अपर रेजिस्टेंस तक ये काउंटर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। अब दोस्तों अगर किसी को इंट्राडे में पोजीशन बनानी हो तो 832 के ऊपर जैसे ही काउंटर निकले definitely 850 will be your first you know resistance area जो एक टारगेट की तरह एक्ट करेगा। हम देख सकते हैं यहाँ पे साइकोलॉजिकली पिछले स्विंग्स के अंदर टू टू थ्री टाइम्स यहाँ पे भी एक रेजिस्टेंस लिया था, तो 850 will be our first target और 850 अगर क्लियर हुए then 870 will be our next target to watch out for in the intraday.
अब दोस्तों इसके अंदर एसएल जो रहेंगे वो आप अच्छे क्लोजिंग बेसिस पे ही लगाएंगे और ये थोड़ा मोमेंट दे सकता है, इसलिए थोड़ा सा एसएल इसमें ज़्यादा रखना चाहिए। अब दोस्तों जो नेक्स्ट काउंटर निकल के आ रहा है वो है विप्रो का। और अगर विप्रो का चार्ट देखें, सेम अगर आप पिछले दो से तीन वीडियो अगर आप देखो आ, देख रहे होंगे तो हमने एच सी एल टेक और टी सी एस दोनों में सेम पैटर्न हमें दिखाई दिया था, एक बेसिंग सा पैटर्न बनते हुए, ओके। और विप्रो के अंदर अब सेम पैटर्न बन रहा है, ओके। सबसे पहले एच सी एल में दिखा था हमें, फिर टी सी एस में दिखा और अब हमें विप्रो के अंदर ये पैटर्न दिखाई दे रहा है, जिसमें 398 के नीचे विप्रो अगर जाते हुए दिखाई दे तो डेफिनेटली यहाँ पे एक शॉर्ट अपॉर्चुनिटी बनेगी। और ये जो 398 का लेवल है हमें पहले भी एक सपोर्ट के लेवल की तरह एक्ट करते हुए दिखाई दिया है, इसके लिए 398 के लेवल के नीचे जाना इज़ अ वेरी मस्ट। उसके नीचे जाता ही आज के क्लोजिंग बेसिस पे एसएल लगा सकते हैं और इसके अंदर जो टारगेट हमें आते हुए दिखाई देंगे वो 390 एंड 375 के लेवल के हिसाब से इसके अंदर प्ले आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए ये जो दोनों काउंटर दिए हैं वो इंट्राडे के फोकस के हिसाब से ही दिए हैं और मैकडॉवल के अंदर पोजिशनल बना सकते हैं, फिर भी I will instead insist कि इंट्राडे के हिसाब से ही हमें प्ले आउट करना चाहिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और जिन व्यूअर्स ने अभी तक Chartmojo के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। Till then take care, I will meet you in the next episode.